देखिए, प्लान बी में कहीं ना कहीं cp joshi का नाम सामने आता हुआ नजर आ रहा है। सब जनता की मांग है sachin pilot. हम
sachin pilot अगर बीजेपी की तरफ रुख करना चाहेंगे तो उन्हें वो सम्मान नहीं मिलेगा जो कांग्रेस में रहकर मिल रहा है।
नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Next9news पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। राजस्थान में प्लान बी की तैयारियां जोरों पर हैं। जी हां, आखिर प्लान बी क्या है? पायलट और गहलोत को किस तरीके से बड़ा झटका देने की तैयारियों में है आला कमान। आला कमान के फैसले का इंतजार काफ़ी लंबा हो चुका है, लेकिन अब चर्चाएं प्लान बी की भी हो रही हैं। प्लान बी में यहाँ पर एक ऐसे खास शख्स का नाम सामने आया है जो मुख्यमंत्री कुर्सी संभालेगा, जिससे ना ही पायलट को और ना ही गहलोत को कोई भी ऐतराज नहीं होगा। आखिर क्या है उस शख्स का नाम, यहाँ पर आपको बताते हैं अपने इसी खास प्रोग्राम में। जिस तरीके से जो जो जानकारियां सामने हमारे साथ तमाम सहयोगी मौजूद हैं, लेकिन अभी तक सियासी घटनाक्रम देखा जाए तो सियासी घटनाक्रम में 25 सितंबर को cp joshi को सौंपे गए सभी इस्तीफों को लेकर अभी तक कोई जानकारी सामने आई। क्या उसमें cp joshi की कोई मुख्य भूमिका है? क्या वो जानबूझकर कोई फैसला नहीं सुना रहे? क्या वो जानबूझकर सरकार गिराना नहीं चाह रहे? ऐसे अपने आप सवाल खड़े दूसरी पार्टियां करती नजर आई हैं। लेकिन इस बीच प्लान बी को लेकर जो चर्चाएं हो रही है सोनिया गांधी के फैसले से हटकर, वो जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ कशिश मौजूद है, उनसे सीधा सवाल रहेगा कि इस समय राजस्थान में जो प्लान बी की तैयारियां हो रही हैं उसमें आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, प्लान बी में कहीं ना कहीं cp joshi का नाम सामने आता हुआ नजर आ रहा है। सभी को मालूम है कि राजस्थान में इस वक्त का माहौल ये है कि मुख्यमंत्री सीट किसकी, और देखिए ये शुरुआत हुई थी अध्यक्ष पद से, वो मामला तो कहीं ना कहीं शांत हो गया, लेकिन राजस्थान की सियासत जो गर्मा गई वो अभी तक शांत होती नजर नहीं आ रही। तो यही कहा जा रहा है कि शायद अगर ashok gehlot पीछे हटते हैं मुख्यमंत्री सीट पर से तो कहीं ना कहीं cp joshi को आगे करेंगे। लेकिन दीपक, सवाल ये भी उठ जाता है कि cp joshi वही शख्स है जिनसे कहीं ना कहीं एक समय पर ashok gehlot की बिल्कुल नहीं बनती थी। अब अचानक से उनका नाम बार बार आगे कर देना ये काफ़ी सवाल खड़े कर देता है। और आपने ये देखा कि अचानक से उन्होंने अध्यक्ष पद से पीछे होकर और मुख्यमंत्री पद संभालने की बात कही। एक बार फिर से कहीं ना कहीं cp joshi को झटका लगा था। तो यही सवाल है कि वो cp joshi कैसे यकीन कर पाएंगे यहाँ पर ashok gehlot पे दोबारा से। और रही बात यहाँ पर sachin pilot की, तो देखिए जनता की मांग है sachin pilot, हम लगातार यही खबर करते हैं, लगातार लोगों को ये जानकारी देते हैं। तो ashok gehlot क्या फैसला लेते हैं, मुझे लगता है कि शायद जनता को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है कि sachin pilot को लेकर cp joshi क्या फैसला लेते हैं या फिर आला कमान क्या फैसला लेती है।
जी जी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन आपको कुछ जानकारी दे दें कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं और साथ ही साथ रेल मंत्री भी रह चुके हैं। 11 से 12 राज्यों का प्रभार भी उन्होंने एक समय पर संभाला था। तो बहुत सारे पदों पर रहते हुए उन्होंने कार्यरत कहीं ना कहीं काम दिया है कांग्रेस पार्टी को ही। और साल 2008 के अगर सियासी घटनाक्रम की बात करें तो उन्होंने अपने नाम पर सरकार बनाई थी। वो खुद ही एक वोट से हार गए थे, लेकिन साल 2008 में cp joshi के नाम पर सरकार बन रही थी, वहां पर गहलोत को मुख्यमंत्री कुर्सी दी गई थी। प्रांशी से जानने की कोशिश करते कि इस पूरे घटनाक्रम पर जैसे cp joshi और बीडी कल्ला का नाम सामने आया है, पायलट को लेकर कहा जा रहा है कि अगर cp joshi का नाम सामने आया तो वो उस पर इनकार नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की अगर वो रुख करते हैं तो बीजेपी में उनको वो पद नहीं मिल पाएंगे जो कांग्रेस में मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि बीजेपी के पास पहले से ही कई सारे धुरंधर नेता हैं, वो उनको पीछे करके पायलट को आगे एकदम से नहीं करेंगे। जैसे अपर्णा यादव का अगर जिक्र करें तो आ, समय लगेगा। लेकिन cp joshi की भूमिका को लेकर सवाल किए जा रहे हैं, इस्तीफा भी है, सरकार उन्होंने गिराई नहीं है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जिस तरीके से आपने बताया यहाँ पर कि sachin pilot अगर बीजेपी की तरफ रुख करना चाहेंगे तो उन्हें वो सम्मान नहीं मिलेगा जो कांग्रेस में रहकर मिल रहा है। अगर सम्मान वाली बात है तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो sachin pilot को यहाँ पर भी सम्मान मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि उन्होंने खुद कहा है कि आखिरकार उन्हें ये जलीलियत कब तक सहनी पड़ेगी, कब तक ये अपमान सहना पड़ेगा, क्योंकि बार बार उनसे वादे किए जाते हैं, उन वादों को पूरा नहीं किया जाता और साल दो हज़ार बीस से लेकर अब तक वह बिना किसी पद के काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर उन्हें कौन सा कुछ मिल गया है अगर सवाल उठ ही रहा है तो। दूसरी ही तरफ बीजेपी की तरफ रुख किया जाए दीपक, तो बीजेपी की तरफ से यहाँ पर ऐसे कई ऑफर आ चुके हैं, बीजेपी के कई नेता उनकी तारीफ कर रहे हैं, क्योंकि बीजेपी में युवा नेताओं की हमने अक्सर कमी देखी है, वहां पर वरिष्ठ नेता हैं, अनुभवी नेता हैं, लेकिन यहाँ पर युवा नेताओं की कमी देखने को मिली और धीरे धीरे करके अब हम वही देख रहे हैं कि बीजेपी में युवा नेता कांग्रेस से हटकर अब बीजेपी में शामिल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर sachin pilot जो ने जो डिसीजन लिया है यहाँ पर, अब अगर उन्हें कोई पद नहीं मिलता है, यहाँ पर मुख्यमंत्री का दावेदारी अब उनको नहीं बनाया जा सकता है, तो जाहिर सी बात है cp joshi का जिस तरीके से नाम सामने आ रहा है उसमें sachin pilot को कोई भी यहाँ पर समस्या नहीं हो सकती, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर जनता जरूर आवाज उठा सकती है, क्योंकि जनता बार बार उन्हीं की मांग कर रही है। साल दो हज़ार अठारह में उन्हीं की अगुवाई में चुनाव लड़े गए थे, लेकिन धोखा हुआ था उनके साथ, नाइंसाफी हुई थी। तो एक बार फिर से अगर sachin pilot के साथ ये सब कुछ किया जाता है, उस वादे को पूरा नहीं किया जा सकता है, तो जाहिर सी बात है sachin pilot का एक बड़ा डिसीजन हमें देखने को मिल सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर जितनी भी अपडेट सामने आई उसमें अगर कुछ गौर करने वाली बातें करें तो विधायकों की भूमिका बहुत ज़्यादा अहम थी। विधायकों को लेकर सवालात किए जा रहे थे कि जो विधायक हैं वो विधायक कहीं ना कहीं पूरी तरीके से सरकार गिराने और बनाने में कारगर साबित हो सकते हैं। लगातार ऐसी अपडेट सामने आई और इस बीच तमाम जो जानकारियाँ रही कि जो विधायकों की जो भूमिका है उसमें विधायकों की भूमिका में पायलट का समर्थन वो नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो बागी खेमे की ओर नहीं जाना चाह रहे थे। जो साल दो हज़ार बीस में बागी खेमा था, वो चाहते थे कि अगर कोई मुख्यमंत्री बने तो ऐतराज नहीं है, क्योंकि गहलोत ने एक बयान उठाया था, उनका साफ कहना था कि अगर अचानक से ही CM बदले जाने की बात आई और इतना ज्यादा एक सौ दो विधायक भड़क गए, दो तीन संख्या नहीं, ये एक सौ दो की संख्या बताई थी गहलोत ने कि अगर ये एकदम से इतने सारे विधायक भड़क गए तो इसके पीछे की वजह क्या है, ये समझना जरूरी है आला कमान को। जैसा कि हमारे तमाम सहयोगी ने जानकारी दी कि विधायकों की संख्या बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, लेकिन यहाँ पर आपको जो जानकारियां यहाँ पर निकलकर सामने आई वो भी आप तक यहाँ पर समय समय के साथ पहुंचाते नजर आए। कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलते हैं जिससे आपके लिए समझना आसान हो जाए कि आखिर पूरा मामला क्या है, किस तरीके से यहाँ पर राजस्थान में प्लान बी की तैयारियां हो रही हैं। दरअसल आप देख सकते हैं गहलोत समर्थक को मिल सकती है कुर्सी, क्योंकि राज्यसभा विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर cp joshi गहलोत पायलट के अलावा CM पद के प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं। cp joshi प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के अलावा रेल मंत्री भी रह चुके हैं। राजस्थान की राजनीति में अशोक गहलोत के बाद cp joshi ही वरिष्ठ नेता माने जाते हैं। cp joshi राजस्थान में बड़े ब्राह्मण नेता के तौर पर माने जाते हैं। CM ashok gehlot का झुकाव cp joshi की तरफ ज्यादा माना जाता है। CM गहलोत के cp joshi से अपनी पुरानी अदावत भूल चुके हैं। आपको बता दें कि 2008 में प्रबल दावेदार थे, जैसा कि यहां पर जानकारी दी गई, लेकिन विधानसभा चुनाव 2018 में जाट बाहुल्य शेखावटी अंचल से कांग्रेस को बम्पर सीट मिली थी। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव के बाद प्रदेश में नए मुख्यमंत्री के लिए लॉबिंग शुरू हो गई। इसमें गोविंद सिंह डोटासरा का नाम, इसमें परसादी लाल और साथ ही साथ बीडी कल्ला का नाम भी सामने आया था, जो शिक्षा मंत्री रहे, गहलोत के बेहद करीबी रहे हैं। ये सारे व्यक्तियों के नाम सामने आए। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि तीसरे व्यक्ति के लिए पायलट भी इनकार करने की स्थिति में नहीं होंगे, क्योंकि sachin pilot को इस बात का एहसास है कि बीजेपी में वह सम्मान नहीं मिल पाएगा जो कांग्रेस में है। राजस्थान की जमीन तीसरे मोर्चे के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि sachin pilot तीसरे व्यक्ति के लिए ऐतराज नहीं जताएंगे। कांग्रेस आला कमान गहलोत पायलट के अलावा तीसरे व्यक्ति पर दाव खेल सकते हैं। ये इस वक्त की यहाँ पर तमाम बड़ी जानकारियां जो है वो निकलकर सामने आई। अब राजस्थान का सियासी घटनाक्रम किस ओर जाकर थमेगा, ये सोचने वाली बात भी है। साथ ही साथ इन सब तमाम बातों को लेकर ऐतराज नहीं जताया जा रहा है कि पायलट गुट जो है वो शांति है, मतलब उस खेमे में अभी शांति नजर आ रही है और बिल्कुल चुप्पी साधे नजर आ रहा है पायलट खेमा। लेकिन समझने वाली बात यह है कि पायलट खेमे की ये चुप्पी आखिर कब तक रहेगी? क्या वो चुप्पी तोड़ेंगे अगर गहलोत और पायलट के अलावा किसी तीसरे नाम की चर्चा होती है? केसी वेणुगोपाल ने कहा था कि दो दिन के अंदर फैसला होगा, लेकिन दो दिन से ज्यादा लंबा वक्त हो चुका है। सोनिया गांधी लगातार इस फैसले पर नजरें बनाए कि आखिर राजस्थान में क्या होता है, राजस्थान का सियासी समीकरण किस ओर जाकर थमेगा। अभी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुई थी सोनिया गांधी, लेकिन वहां पर भी उन्होंने कोई ऐलान नहीं किया। राहुल गांधी के साथ चर्चा बहुत लंबे समय तक की थी। अब देखना यही दिलचस्प होगा कि किस तरीके से यहां पर राजस्थान की सत्ता का अंत कहां पर जाकर होता है। लगातार जो सवालात है, लगातार जो यहां पर तमाम कवायद की जा रही है, यही है कि सोनिया गांधी से पहले यहां पर क्या तमाम विधायक cp joshi के नाम पर मोहर लगाना पसंद करेंगे या नहीं। उस रात भी विधायकों ने यही कहा था कि हमें किसी और को मंजूर है जो गहलोत खेमे से हो, लेकिन उस बागी खेमे में से कोई नहीं होना चाहिए विधायक जो मुख्यमंत्री कुर्सी संभाले राजस्थान की। तो यह था पूरा प्रकरण जो यहाँ पर प्लान बी की तैयारी हो रही है इस समय राजस्थान में। क्या सोनिया के फैसले से पहले यहाँ पर cp joshi के नाम पर आखिरी मोहर लगती नजर आएगी, ये देखना खासा दिलचस्प होगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।